हेलो एवरिवन आप राधा एम हेर विद मैं पर्जेंटेशन एंड टूडे दे टोपिकों में पर्जेंटेशन इज ए रूम ओफ वन सोन बाई विर्जिनिया वूल्फ यह फेमिनिस्ट क्रिटिसीजम में आने वाला बहुत ही फेमस वर्क है फेमिनिस्ट क्रिटिसीजम के बारे में हम पहले ही जान चुके हैं फेमिनिस्ट क्रिटिसीजम के बारे में हमने एक और वीडियो बनाई है जो है एलन शोवल्टर की फेमिनिस्ट क्रिटिसीजम इन वाल्डरनेस उसमें भी हमने फेमिनिस्ट क्रिटिसीजम के बारे में जाना में किस तरह से करना पर्यत्ता है तो इन राइटEr्स ने इस जो ससाइटी में इनीक्वालेटि तबूस्ट अगेंस्ट आवाज उठाए थी जिसे हम फेमिनिस्ट क्रिटिसीजम के नाम से जानते हैं तो हमारा जो ए रूम ओफ वन्स ओन है बाई विर्जीनिया वुल्फ ये भी फेमिनिस्ट क्रिटिसीजम में आने वाला बहुत ही फेमिस वर्क है क्योंकि इसमें भी उन्होंने ए रूम ओफ वन्स ओन में ए रूम को एक सिंबल के रूम में माना है ए रूम ओफ वन्स ओन यहाँ पर इसका मिनिंग है कि एक औरत का भी अपना रूम होना चाहिए मतलब एक औरत को भी अपने अधिकार मिनने चाहिए इसके और भी मीनिंग कौन से निकलते हैं यहां पर रूम का मीनिंग उसके एकोनमिक जो फ्रीडम है उससे लिया जा सकता है और सेकिंड जो इसका रूम है इसका मीनिंग उसके क्रियेटिव पावर से लिया जा सकता है कि उसमें क्रियेटिव पावर होती है उसको दबाना नही उसने जो यह क्रेटिव पावर है उसके लिए जीव डित सेश्पियर का पी एक एक जेम्पल दिया है जो कि इमेजनरी शिष्टरा शेश्पियर की जो कि उसके अंदर भी क्रेटिव पावर थी वो अपने भाई की तरह ही इंटेलिजन थी उसके अंदर भी क्रेटिविटी थी लेकिन वह है अपने भाई की तरह हम उसको नहीं जानते वो इतनी फेमस नहीं हुए बलकि उसने शुषाइड की थी तो उसने शुषाइड क्यों की थी वह हमें सैचिंगों पढ़ने के बारे बात हैं उसको हम पता करेंगे तो हमारा जो A Room of One Zone है यह हमारे Feminist Criticism में यह बहुत ही फेमस वर्क है और जो हमें A Room of One Zone के पारे में जाने से पहले हमें यह जानना होगा कि Feminist Criticism कैसे शुरूई थी इसका development कैसे हुआ था तो इसके बारे में भी हमें जानना बहुत ही जरूरी है क्योंकि अगर आप किसी क्रिटिसिजम से रिलेटेड और वर्क है उनकी भी इंफोर्मेशन होने यह तो हमारे Feminist Criticism से रिलेटेड जो दूसरे वर्क है वो कौन से है Mary Wollstonecraft's A Vindication of Right of Women यह 1792 में पब्लिस हुआ था John Stuart Mill The Subjection of Women 1869 John Stuart Mill है उसका Subjection of Women है यह 1869 में पब्लिस हुआ था Virginia Woolf का हमारा जो ऐसे हम करेंगे आज़े A Room of One Son यह 1929 में पब्लिस हुआ था साइमन डिवावर का The Second Sex यह 1949 में पब्लिस हुआ था Kate Millet का Sexual Politics और एसे यह हमारा जो ऐसे है अब हमारा जो मेन ऐसे है उसके बारे में हम जान लेते हैं तो हमें इस ऐसे को जानने से पहले जो हमारे हिस्ट्री है जो हमारे feminist criticism है उसके बारे में जाना तो इसके फेमस राइटर है मेरी वूर्स्ट्रों क्राप, जून स्ट्रोर्ट मिल, विर्जिनिया वूल्फ, सैमिन डिवावर, कैट मिलेट और इनके जो वर्क है उनके बारे में पढ़ना है तो अब हमारा जो ऐसे है A Room of Ones, इसके बारे में जानते हैं A Room of Ones On, based on the two lectures delivered in 1928 जो हमारी विर्जिनिया वूल्फ थी, वो ब्लूम्सपुरी ग्रूप की मेंबर थी, ब्लूम्सपुरी जो ग्रूप है वो intellectual जो बंदे है उनका ग्रूप था तो इन्हों ने 1928 में अपने लेक्चर दिये थे उसने दो लेक्चर दिये थे तो यह हमारा A Room of Ones Ones, जो उसके लेक्चर थे उनके उपर बेश था और यह lecture कौन से थे उनके बारे में भी जानेंगे यह दो लेक्षर एकम पर थे नियुहम कॉलेज है नियुहम कॉलेज में थे गोर्टन कॉलेज, वुमें कोंसे थे उनका रज़ेकर एकशिए कंबरिस फेल जो पार्ट है वह मिला था तो यहां पर 1928 में विर्जिनिया वुल्फ ने लेक्चर दिया था और जो यह हमारा ऐसे है रूम ओफ वन्सों वो उसके दोर दिये गए जो लेक्चर है उसके ऊपर यह बेश्ट है अब इसमें विर्जिनिया वुल्फ ने इमेजनरी नेरेटर दी है जैसे कि हम हिंदी में वैसे ही नाम लेते हैंBS सीता गीत गीता ऐसे नाम लेते हैं तो यहां पर उसने इमेजनरी नेरेटर अर बोल आपको इधरियुआं और उसको एड्रेस करी हैं तो यहां हैं इसको बिलाम से जान सकते हो दोसने ये नाम है इनको उसने मेजनेरी नाम कहा है तो पbury और हुआ किसी भी नाम से जान सकते हो और फिर वो जो हमारे ये अपना जो वर्क है उसको सुरू कर देती है और फिर उन्होंने जो अपने जो व्यूज देने थे वो देने सुरू कर देती है तो इसमें जो विर्जीनिया वुल्फ है उसने जो वूमेन है उसकी एक्वैलिटी के उपर उसकी एक्वैलिटी के लिए कहा कि हमारे province πάी है उसमें ज्टी हुई है फैली हुई है वह नहीं होने हैं चीए जो हमारे इन ही है और उन्हों के साथ ही अपने जो थोड हैं अपने जो यूज हैं feminist criticism से related उनको प्रजेंट किया है तो इसमें उन्होंने जो imaginary name दिये हैं मेरी बर्टन, मेरी जेटन, मेरी कार माइकल और एनी अदर नेम कोई भी नाम अप ले सकते हैं तब वो turning to the history वो history से लेती है कि हमारे जो literature उसका development कैसे हुआ है जो हमारे शेक्सपिर है उसके बारे मतलती है कि जो हमारे उनकी भी a imaginary sister थी उसने कहा कि शेक्सपिर की भी sister थी लेकिन में शेखश्पियर के बारे में नहीं है इमेजों है इमेज़न से अपने माइंड से मैंड शेखश्पियर की शेखश्पियर के आशार के रॉठी है जिसमें creative power होने के बाद भी उन्हें सुसाइटी में दबा दिया जाता है तो वह मा जो हमारी हिस्ट्री है टर्नी टूदे हिस्ट्री हिस्ट्री से अपने जो वर्क है उसको बताती है लेकिन उसका family ने support नहीं किया उसका जो society है उसने support नहीं किया तो उसने वह थी तो अपने भाई जितने ही एक तरफ तो उसका भाई था जो बहुत famous हो गया जो विलिम शेश्पीर है वह बहुत famous हो गया और दुसरी तरफ जो हमारे विर्जिनिया वो थी जो हमारे जूडिस शेश्पीर थी वो क्या थी उसको उसको क्या है तबा कर रख गया वो ashamed फिल करती है तो क्या है यह जो जूडिस शेश्पीर उसके बारे में लिखती है और जो जूडिस शेश्पीर है वो अपने फेंप लेने के लिए वो घर से बाहर निकल जाती है वो आपने वर्क को पब्लिश करना चाहती है तो वह एक इनसान के एक बन्द के ने कॉंटेक्ट में आती है जो उससे शादी करने का शादी करने के लिए कहाता है कि मैं तुझे शादी करूंगा लेकिन वो से शादी नहीं करता डायरेक्टर एंड शी वाज रेवड और फिर वो सुसाइटी के डर की वज़े से सुसाइड कर लेती है शी कमेट सुसाइड तो यहां पर यह बता गया है कि जो जूडिस शेश्पेर है वो भी इक्वली इंटेलिजन थी लेक उन्होंने बहुत सारी उन लड़कियों के लिए उन और तों के लिए उन्होंने इस जूडिस शेश्पेर को प्रेज़ेंट किया है जो अपने fame को नहीं प्राफ्ट कर पाती और उने क्या है सोसाइट करनी पड़ जाती है या अपने सोसाइटी के according खुद को ढालना पड़ जाता है तो यह उन सारी के सारी जो ओरते हैं जिनमें creative power होने के बाद भी दपा दिया जाता है उनके लिए जो हमारा Judith Shakespeare है उसका example लिया एकनोमिक freedom मिलने चाहिए तो इसकी जो थीम है वो है importance of money economic freedom मिलने चाहिए और यह फैमिनिस क्रिटिसीजम के बारे मैं नहीं पहले लिए जो और जो हमारे man-made society है उसमें जो जो पैट्याकल सुसाइटी है उसमें जो वूमें है उसको क्या मिलने चाहिए राइट मिलने चाहि और इसमें जो Woman में जो Gender Inewill equality है वो भी दूर होने चीजै…. तो उसने Exeample भी लिये है..…. उन्होंने एक ग्जेमPLE, Cat का एक्जेम्पल लिया है…. और जो Cat का एक्जेम्पल है यह उन्होंने ओक्सपोर्स जो हमारी का सिस्टम बताया गया है जो हमारे विजीनिया वुलफ है उसने यह कहा है कि जो और सब्स चारिव के ऊणिन थेई राई और वुमन है उन्में पॉनच नहीं है तो जब किसी बिल्ली को उसकी पूँच के बिना देखते हैं तो अजीव लगती है और इसी तरहий से जो वुमन है अगर कोई को penser परorama चाहती और शीश कमिट सोसाइड ये मैंने आपको पहले पता दिया है तो हमारा जो ए रूम ओफ वन्स ओन जो है ये हमारा फैमिनिस्ट क्रेटिसीजम के अंदर आने वाला बहुत ही फेमस वर्क है और ये विर्जीनिया वुल्फ के जो दो लेक्चर दिये गए थे उनके उपर बेच ऑर जो हमारे दो लेक्चर थे वो उन्ह осв wurden सोन m्यधंप्रिज और वर्टल्व में दिये थे जो कि यूनिस्ट्य आप केंप्रीज के एंडर आते हैं और उसनेस ने ये सारा का सारा जो रूह जो हमारा वर्क है उसमें ये ही कहा है कि a रूम ओफ वन्स ओन, वोमन को भी राइट होने चीए, रूम ओफ वन्स ओन, वोमन के पास भी अपना रूम होना चीए, रूम ओफ वन्स ओन, वोमन के पास क्रियेटिव पावर के लिए एक्वैलिटी होने चीए, रूम ओफ वन्स ओन, किसी भी वोमन के साथ इन एक्वैलिट नहीं होने चीए a room of one's own हमारी education है religion है जो हमारा society में जो अलग-अलग structure है उसमें woman को man के equal equal जो place है स्थान है वो मिलना चीए woman को man से कम नहीं मानना चीए जो woman है उसमें biological difference होता है लेकिन उसको हमें creative रूप में उसे कभी भी कम नहीं समझना चीए हमें उसकी creative power के बारे में सोचना चीए उसकी creative power का सम्मान करना चीए एक woman को वह दरजा नहीं मिलना चीए जो हमारे जो यह room of one's own में शेक्ष्विर की sister के साथ हुआ था वो एक woman के साथ नहीं होना चीए उसे एक उच्चा दरजा मिलना चीए उसके साथ ऐसा नहीं होना चीए कि उसकी creativity तो दबती ही दबती है उसे society में खुद कुचल कर रखना पड़ता है तो यह room of one's own किसी भी woman को अपना एक room होना चीए उसके अपनी freedom होने चीए उसके freedom को कभी में तोड़ना नहीं चीए और यही हमारे जो विर्जीनिया वूल्फ है उन्हों ने अपने ऐसे room of one's own में हमें कहने की questions की है कि हमाया जो woman की creative power है उसको क्या है man के equal मानते हुए उसे equality का दर्जा देना चीए उसे right देने चीए और उसे economic, religious, legal किसी भी तरह से man से पीछे नहीं रखना चीए तो हमारे जो वीडियो थी वो हमारे जो हमारे विर्जीनिया वूल्फ का जो ऐसे था a room of one's own उसके उपर best है और यह feminist criticism के अंडर आता है यह वर्क तो हमें इसको feminist creative season से related करके इस वर्क को समझना होगा थेंक यू